देवास के महापर होगी अनारक्षित महिला, बावजूद पैलेस जो तई करेगा उसी महिला को मिलेगा महापूर का टिकेट, कांग्रेस में कहीं पुना रावरती ना हो जाए। आज प्रदेस के 407 नगरी निकाय में महापूर और अध्यक्षिपत के लिए आरक्षन हो रहा है। इनमें 16 नगनिगम, 99 नगरपाली का और 294 नगरपरिशत चुनाओ की तारिखों का एलान किया जाएगा। वहीं पिछली बार की तरह इस बार भी 2011 की जंगन्ना के आधार पर ही आरक्षन किया जाएगा। इसका साफ मतलब है कि अनुसुचित जाती के लिए आरक्षन में बतलाव नहीं किया जाएगा। आज प्रदेस भर के नगरी निकायों के लिए महापूर अध्यक्षिपत के आरक्षन की प्रक्रिया भोपाल में चल रही है। जैसे जैसे आरक् प्रदित निकाय में कुछ लोग उत्साहिद हुए तो कुछ के हाथ निराशा लगी। देवास नगर निगम में भी महापूर की सुर्ग से होगा यह ठताई हो चुका है। इस बार देवास नगर निगम में महिला महापूर होगी। चूकि यह अनारक्षित है इसलिए यह म महिला महापूर सामानिय, पिछडा वर्ग, अनुस्चित जाती, अनुस्चित जन जाती आदी से हो सकती है। ऐसे में उन सभी नेताओं की अर्मान धरे के धरे रहे गए हैं जो गाहे बगाहे महापूर बनने के सपने देख रहे थे। अब इन ही महापूर के दावेदारों को अपनी पत्नियों के नाम मजबूरी में आगे करना पड़ेंगे। हलाकि यह उनके लिए तेड़ी खेर ही होगी क्योंकि एक बार नगनिगम के चुनाओं में ऐसी महिला को महापूर उम्मिदवार बना दिया गया था जिनका स्वियम का कोई राजनितिक वो सामाजिक वजूद नहीं था। नतीचा यह था कि वो अपनी स्वियम की पहचान रखने वाली रिखा वर्मा को महापूर की कुर्सी मिली थी। इस बार भी यही होने वाला है दिवास नगनिगम में महापूर में कुर्सी पर वही महिला बैट पाएगी जिनका स्वियम का वजूद हो। हाला कि भाजपा और कांग्रेस दोनों ही प्रमुक पार्टियों में एकका दुक्का ही नेत्रिया है जिनका स्वियम का कोई वजूद हो। हाला कि कुछ ऐसे भी नेता है जिनकी पकड़ जनता के बीच है तो पैलेस के भी चहते रहे है। ऐसे में भाजपा के लिए पैलेस जो तई करेगा उसी महिला को महापोर का टिकित मिलेगा। भाजपा में कुछ ऐसी दमदार महिला भी है जिनका स्वियम का अपना वजूद है। जिन में पुर्णीमा खंडेलवाल भी शामिल है जो नगनिगम में पार्शत रह चुकी है। चूकि पुर्णीमा खंडेलवा है वह नाम है ममता दिलिप शर्मा ममता दिलिप शर्मा के स्वियम की अपनी पहचान है और वे नगनिगम में पार्शत से लेकर M.I.C. सदश्य तक का सफ़र ताई कर चुकी है और वे भी पेलेस के चहेतों में शुमार है। भावी दावेदारों में मनोरमा सोलंकी का नाम भी आता है। स्रीमती सुलंकी प्राधिकरन में भी अपनी जिम्मेदारी निभा चुकी है। तो साइंस कालेज में जन भागिदारी समीती में भी काम किया है। महिला मोर्चा की जिला उपाद्यक्ष की जिम्मेदारी भी निभा रही है। एक अन्य नाम डक्टर मनिशा बा के माध्यम से जन्सिवा में सक्रिय है नगनिगम में एल्डर में रही विनिता व्यास भी भाजपा महिला मोर्चा की सक्रिय पदाधीकारी है उनके नाम को भी आगे बढ़ाया जा सकता है यदि पैलेस और संगठन दोनों की सहमती बनी तो नगनिगम में वर्षों तक बावा भाजपा की और से और भी कई दावेदार हो सकते हैं जिनके चैन में पैलेस की सहमती और संगठन की अनुमती दोनों हो सकती है इनमें भाजपा नेता दुरगेश अगरवाल पूर्वो मंत्री दीपक जोशी की पतनी को भी आगे किया जा सकता है इनकी भले ही राजन दीगम महापोर महिला के लिए अरक्षित है वैसे तो पार्टी की हर सदश्ची योगिता रखती है लेकिन संगठन इस्तर पर सभी दावेदारों से आवेदन बुलवाये जाएंगे संगठन इस्तर पर ही सरवे भी कराये जाएगा सामुही बैठक लेकर सरवानुमती से महा पर पत्यासी ते की है जाएगा